हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Princewood Education में। आज की क्लास में हम आपको शिक्षा के मनोवैज्ञानिक परिप्रेक्ष्य के टॉप 10 इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चंस बताएंगे जो परीक्षा की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन की। मानव अभिवृद्धि और विकास से आप क्या समझते हैं? मानव अभिवृद्धि और मानव विकास के अंतर को स्पष्ट कीजिए। सबसे पहले आपको ये बताना है कि मानव अभिवृद्धि से आप क्या समझते हैं, इसके बाद मानव विकास से क्या समझते हैं, इसके बाद में मानव अभिवृद्धि और मानव विकास के अंतर के बारे में भी आपको बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत की चारों अवस्थाओं के बारे में बताइए। कि पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की जो चार अवस्थाएं हैं उनके बारे में आपको बताना है। तो सबसे पहले आपको पियाजे के बारे में बता देना है, उनकी चार अवस्था के नाम बता देने हैं, वो कब कितने से कितने वर्ष तक की अवस्था है इनके बारे में बता देना है और उन अवस्थाओं के बारे में थोड़ा थोड़ा बता देना है। नेक्स्ट है, व्यक्तिक भिन्नता का क्या अर्थ है, व्यक्तिक भिन्नता के मुख्य कारणों पर प्रकाश डालिए। सबसे पहले आपको क्या करना है, व्यक्तिक भिन्नता का अर्थ के बारे में बता देना है, उसकी परिभाषा बता देनी है और उनके जो मुख्य कारण है, व्यक्तिक भिन्नता के जो मुख्य कारण है उनके बारे में भी आपको बता देना है। ठीक है, अब आपको ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछा जा सकता है कि व्यक्तिक भिन्नता की अवधारणा को स्पष्ट कीजिए, व्यक्तिक भिन्नता मूल रूप से कितने प्रकार की होती है। नेक्स्ट है, व्यक्तिक भिन्नता का मुख्य आधार क्या है। तो जो व्यक्तिक भिन्नता का व्यक्तिक भिन्नता का जो मुख्य आधार हो उसके बारे में बताना है कि मुख्य आधार क्या है और उसको स्पष्ट कर देना है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर है, किशोरावस्था से आप क्या समझते हैं? इस अवस्था में होने वाले शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास क्रम को स्पष्ट कीजिए। तो किशोरावस्था से रिलेटेड जो भी आपको पता है वो आपको बताना है। किशोरावस्था के जनक के रूप में किसको जाना जाता है? स्टेनली हॉल को जाना जाता है। उन्होंने क्या डेफिनेशन दी है? संघर्ष, तनाव, तूफान, ठीक है, की अवस्था है किशोरावस्था, इसके बारे में बता देना है आपको। और क्या बताना है कि इस अवस्था में जो होने वाले जो शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक एवं सामाजिक विकास होते हैं उनके क्रम को आपको स्पष्ट कर देना है। ठीक है, कि आपको अर्थ स्पष्ट करना है, परिभाषा बतानी है। ठीक है, परिभाषा के बारे में जो स्टेनली हॉल है वो जनक के रूप में जाने जाते हैं और उनकी डेफिनेशन दे दी। डेफिनेशन देने के बाद में आपको जो जो किशोर किशोरावस्था में जो शारीरिक, मानसिक, संवेगात्मक विकास होते हैं उनके बारे में आपको स्पष्ट कर देना है। इसमें ही पूछा गया है कि या किशोर काल प्रबल दबाव तथा तनाव और तूफान तथा संघर्ष का काल है, स्पष्ट कीजिए। तो इसमें भी आपको वही स्पष्ट करना है। पहले आपको अर्थ बताना है, परिभाषा बतानी है, ठीक है, फिर इसके बाद आपको ये बताना है कि यह कह, यह कथन किसका है उसके बारे में बताना है और इसको ऐसा क्यों कहा जाता है कि जो किशोरावस्था होती है वो प्रबल तनाव तूफान की अवस्था क्यों कही जाती है, इसको आपको पूर्ण रूप से स्पष्ट करना है।
या फिर यह क्वेश्चन इस तरह से पूछा जा सकता है, किशोरावस्था को जीवन का संगीन काल क्यों कहा जाता है? ठीक है, कि जो किशोरा किशोरावस्था होती है वो संगीन काल क्यों कही जाती है, इसके बारे में आपको डिस्क्राइब कर देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने अर्थात अधिगम से आप क्या समझते हैं? थॉर्नडाइक द्वारा प्रतिपादित सीखने के उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले सीखना और जो अधिगम होता है वो एक ही चीज़ है, ठीक है। अधिगम मतलब भी क्या होता है, लर्निंग, और सीखना मतलब भी होता है लर्निंग। तो सबसे पहले आपको बताना है सीखना, सीखने से आप क्या समझते हैं, उसकी डेफिनेशन बतानी है, ठीक है, उसका अर्थ स्पष्ट करना है। जो मनोवैज्ञानिक ने परिभाषाएं दी हैं उनमें से जो आपको अच्छी लगती हो वो डेफिनेशन आपको दे देनी है, ठीक है। इसके बाद में आपको थॉर्नडाइक के बारे में बताना है। थॉर्नडाइक ने जो उद्दीपन अनुक्रिया सिद्धांत की व्याख्या की है उसके बारे में आपको बता देना है। या फिर यह क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है, प्रयत्न तथा भूल द्वारा सीखने से क्या तात्पर्य है। इसमें भी आपको ये बताना है कि जो प्रयत्न तथा भूल का सिद्धांत है वो किसने दिया है, थॉर्नडाइक ने दिया है, और थॉर्नडाइक के बारे में बताया और फिर इसके बाद में आपने इसको डिस्क्राइब कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं? अभिप्रेरणा के घटक एवं उनके आपसी संबंध को स्पष्ट कीजिए। मनोविज्ञान में अंतर्नोद किसे कहते हैं? क्वेश्चन सबसे पहले क्या है? क्वेश्चन ये है कि अभिप्रेरणा से आप क्या समझते हैं, मोटिवेशन से आप क्या समझते हैं, उसके बारे में आपको बताना है कि अभिप्रेरणा का अर्थ क्या है, ठीक है, उसकी परिभाषा क्या है, ठीक है, उसके घटक क्या हैं, उनके आपसी संबंध है, उनको स्पष्ट करना है आपको, और आपको अंतर्नोद ड्राइव के बारे में डिफाइन करना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीखने के स्थानांतरण से आप क्या समझते हैं? सीखने के स्थानांतरण के मुख्य सिद्धांतों की विवेचना कीजिए। इस क्वेश्चन को ऐसे ही पूछा सकता है कि सीखने के धनात्मक तथा ऋणात्मक स्थानांतरण के दो दो उदाहरण दीजिए। तो सबसे पहले आपको सीखने के स्थानांतरण के बारे में बता देना है, फिर इसके बाद धनात्मक स्थानांतरण और ऋणात्मक स्थानांतरण के बारे में डिफाइन कर देना है और उसके दो दो उदाहरण देने हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि से आप क्या समझते हैं? व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण और सामूहिक बुद्धि परीक्षण में क्या अंतर है? तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि बुद्धि से आप क्या समझते हैं, बुद्धि के बारे में बताना है, उसका अर्थ बताना है बुद्धि का, ठीक है। इसके बाद में आपको डेफिनेशन बतानी है, फिर आपको बताना है व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण और सामूहिक बुद्धि परीक्षण में अंतर क्या है, ठीक है। या फिर यह क्वेश्चन ऐसे पूछा सकता है, बुद्धि परीक्षण के संदर्भ में किसी व्यक्ति की वास्तविक आयु, मानसिक आयु और बुद्धि लब्धि से क्या तात्पर्य है, इन्हें कैसे ज्ञात किया जा सकता है। मतलब बुद्धि लब्धि का सूत्र पूछा गया है और ये भी पूछा गया है कि उसके वास्तविक आयु से क्या तात्पर्य है, उसकी मानसिक आयु से क्या तात्पर्य है और बुद्धि लब्धि से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो पहले इनको डिफाइन करेंगे आप अच्छे से, इसके बाद उसका जो फॉर्मूला है बुद्धि लब्धि is equals to मानसिक आयु बटे शारीरिक आयु इंटू हंड्रेड, उसके बारे में आपको अच्छे से बताना है और कोई एक उदाहरण अच्छा सा दे देना है, ठीक है, कि बालक की मानसिक आयु इतनी है, शारीरिक आयु इतनी है, तो उसका आंसर कैसे निकलेगा, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व मापन के Rorschach ink blot test, TAT परीक्षण, CAT परीक्षण का सामान्य परिचय दीजिए। तो सबसे पहले आपको जो व्यक्तित्व मापन है उनकी जो प्रक्षेपी विधियां हैं उनके बारे में बताना है कि प्रक्षेपी जो प्रक्षेपी विधियां हैं वो क्या-क्या होती हैं, ठीक है। और जो रोशा इंक ब्लॉक टेस्ट है उसके बारे में आपको डिफाइन करना है, किसने दिया है, ठीक है, इसमें कितने कार्ड होते हैं। नेक्स्ट है आपका TAT परीक्षण, उसके बारे में आपको बताना है कि मॉर्गन तथा मुरे ने दिया था, कब दिया था, 1935 में दिया था। तो इस तरह से आप TAT परीक्षण के बारे में बता देंगे। फिर इसके बाद आपको बताना है CAT परीक्षण के बारे में, ठीक है, CAT परीक्षण किसने दिया, ठीक है, कब दिया, इसके बाद उसमें क्या होता है, यह परीक्षण किन के लिए किया जाता है। तो CAT परीक्षण जो होता है वो बालकों के लिए किया जाता है। TAT परीक्षण किसके लिए किया जाता है, वयस्कों के लिए किया जाता है। तो इनके इनके बारे में भी आपको अच्छे से बता देना है, ये क्यों किया जाता है, इनसे क्या लाभ है, इनके बारे में आपको डिफाइन करना है। व्यक्तित्व मापन की विधियों को किस रूप में वर्गीकृत किया गया है, मुख्य विधियों का सामान्य परिचय दीजिए, ठीक है। नेक्स्ट इसको ऐसे पूछा सकता है कि व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विधियों से आप क्या समझते हैं। तो आपको प्रक्षेपी विधियों के बारे में बताना है कि कौन-कौन सी प्रक्षेपी विधियां हैं और उनके बारे में थोड़ी-थोड़ी नॉलेज दे देनी है कि उनका प्रतिपादन किसने किया, किस सन में किया, यह क्यों किया जाता है, ठीक है। इस तरह से आप इन सब के बारे में बता देंगे। Rorschach ink blot test, TAT परीक्षण, CAT परीक्षण, ये सब क्या है, प्रक्षेपी विधियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है, व्यक्तित्व के लक्षण सिद्धांत से आप क्या समझते हैं, ऑलपोर्ट या कैटल के लक्षण सिद्धांत की व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले आपको बताना है कि व्यक्तित्व का लक्षण सिद्धांत क्या है, ठीक है, लक्षण सिद्धांत के बारे में बताना है। इसके बाद ऑलपोर्ट ने जो लक्षण सिद्धांत दिया था उसकी व्याख्या करनी है और कैटल का जो लक्षण सिद्धांत है उसके बारे में बताना है, ठीक है। सभी PDF लेने के लिए आप हमारे WhatsApp नंबर 9580886699 पर मैसेज कर सकते हैं। सभी सब्जेक्ट की प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर आप सभी क्लासेस देख सकते हैं। धन्यवाद, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट क्लास में।